22 में बदलाओ ये जो एक सिलेंडर का कटाउट लगाया हुआ है तो ये जो मुद्दे रहने वाले हैं वो देखना होगा कितना असर इस बार चुनाओं में देखने को मिलेंगे हलाकि जो चीजे नजर आ रही है खास करके अगर हम बात करें जो गठबंदन यहाँ पर होगा उसका कितना फाइदा मिलेगा ये भी समझना होगा तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं ये बताये किस तरीके से देख रहे हैं समाजवादी पार्टी के साथ जो गठबंदन कितना कारगर साबित होगा देखें पिछले एक साल से उपर किसանनों को धर्ना रत हो गया है पूरे परदेश में पूरे भारत में किसान परेशान है इस केंदर सरकार और उत्तरपरदेश सरकार से अब यहाँ पस्ची मुत्तर परदेश में ये परिवर्तन संदेश रैली का आगाज होने जा रहा है और इस आगाज के साथ ये संदेश भी है इस पूरे उत्तर परदेश में के हम लोग मजबूती के साथ परदेश में 2022 में सरकार लाने वाले हैं और एक-एक मुद्दा नहीं है मुद्दे बहुत हैं मुद्दे आप देख लीजेगा बेरोजगारी का मुद्दा महिलाओं पर अत्यचार का मुद्दा युवाओं का बहुत बड़ा मुद्दा और इस मुद्दा पता रहे हैं वो तु सबसे बड़ा मुदा बेटियों का है। हमारे नेता ने लाठी खाई। इसलिए नहीं कि ऐसे ही निकल जाए। सिर्फ इसलिए जो इस मैशेज बायी कि बेटी किसी भी समाज के लिए हो किसी भी समाज के हो हम खड़े है। तो पहला तो यह भी है पहले जो साथ मिलना चाहिए ता वो साथ नहीं मिलाता इस चुनाओं में आपके साथ हैं यहां के किसान बिल्कुल क्योंकि पहले की बात और हो गई थी अब जो है इतने दिनों से परेशान भी हो चुके हैं कितना आजमा भी लिया है अब तो कोई और रास्ता है बदलाओ नज़र आ रहा है क्योंकि बहुत दिन बाद रैली हो रही है और जहन चौधरी अखलेश यादो एक साथ नज़र आएंगे यह जैन चौधरी साब और अखलेश की बात निया यह चौधरी चरण सिंग का विचार जिन्दा हुआ है यह तो एक नाम धराव्याइश समाज बा चरण सिंग की आत्मा के रूप में दोनों यहां दिखाई देंगे बदलाव तो हुआ पड़ा बिल्कुल तो तमाम जो लोग हैं देखी हमने दोनों ही तरप से बात किया चाहे हम रालोत की बात करें समाजवादी पार्टी के समर्थकू की बात करें लगातार रैली अस्थ चौदरी जो है कुद करने जा रहे थे और यहीं वो मंच बनाये गया है इस मंच पे अखिलेश यादव पहुँचेंगे और जैन चौदरी अपसे थोड़ी दिर बात पहुँचेंगे दोनों लोग साथी आएंगे मुद्दे जो हैं बहुत असपश्ट हो चुके हैं महिला चुनाओं से बात हुई महिला सुरक्षा की बात की जा रही है पश्चिमी यूपी में किसानों का जो मुद्दा है वो सबसे एहम रहेगा जाहिर सी बात है इस गटवंदन के बाद उत्तर प्रदेश में सियासी उट किस करवट बैठेगा ये तो चुनाओं के बाद ही पता चलेगा कैमरा मैं नाकास के साथ गौरो मिस्रा निउस इंडिया मेरट